हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज इस क्लास में हम लोग देखेंगे कि सी प्लस प्लस का प्रोग्राम हम लोग कोड ब्लॉक में किस प्रकार से लिखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले तो मैं अपना कोड ब्लॉक को ओपन कर लेता हूं। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा कोड, देन यहाँ पे देखिए कोड ब्लॉक आया, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। देखिए कोड ब्लॉक ओपन हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे फाइल में, देन न्यू में जाएंगे और न्यू में जाने के बाद यहाँ प्रोजेक्ट में क्लिक करेंगे। प्रोजेक्ट में क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हम लोग कंसोल एप्लीकेशन में क्लिक करेंगे और उसके बाद हम लोग गो में क्लिक करेंगे एंड देन फिर हम लोग नेक्स्ट में क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे सी प्लस प्लस ही सेलेक्ट रहने दीजिएगा और फिर नेक्स्ट में क्लिक करिएगा एंड देन यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट का टाइटल लिखना है। तो मैं यहाँ पे सिंपल लिख दे रहा हूँ hello W O R L D world and then फिर हम लोग यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फोल्डर जो रहता है इसका लोकेशन देना पड़ता है। आप इस पर क्लिक करिएगा और उसके बाद में जो भी लोकेशन आपको सेट करना रहेगा उसको सेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा लोकेशन जो है वो डी ड्राइव के अंदर में एक सी प्लस प्लस प्रोग्राम नाम का फोल्डर है वो है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक करूँगा एंड देन फिनिश में क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे देखिए सोर्स में क्लिक करेंगे और main dot C P P में मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। जैसे यहाँ पे मैं main dot C P P में क्लिक करूँगा तो यहाँ से यहाँ पे पहले से प्रोग्राम लिखा हुआ आ रहा है, बट मैं फ़िलहाल के लिए ये सारा प्रोग्राम को मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। मैं फिर से लिख के आप लोगों को दिखाऊंगा। कंट्रोल प्लस से इसको आप बड़ा कर सकते हैं स्क्रीन को एंड देन अभी मैं लिखूँगा। देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या करना होता है कि हम लोग यहाँ पे इंक्लूड लिखते हैं और इंक्लूड के बाद में यहाँ पे हम लोग आई ओ स्ट्रीम लिखते हैं, ठीक है। अब ये इंक्लूड आईओ स्ट्रीम क्या होता है, एक्चुअली में आईओ स्ट्रीम एक हेडर फाइल है जिसको हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं इस प्रोग्राम में। और हेडर फाइल क्या होता है, उसके अंदर में बहुत सारा प्री डिफाइंड फंक्शन सब होता है जो हम लोग यूज़ कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। और एक चीज़, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं बताना भूल गया था आप लोगों को कि सी प्लस प्लस का जो फाइल होगा उसका एक्सटेंशन जो होता है वो आपका डॉट सी पी पी होगा, ओके। उसके बाद में हेडर फाइल इंक्लूड करने के बाद में हम लोग यहाँ पे लिखेंगे using name space and then S T D. देखिए अभी ये जो हम लोग using name space S T D लिखते हैं इसको थोड़ा देर के लिए रहने दीजिए, ये हम लोग आगे डिस्कस कर लेंगे, बट मैं इतना बता दूं कि इसका मतलब होता है we can use name for object and variable from the standard library. उसके बाद में फिर यहाँ पे हमारा मेन फंक्शन शुरू होगा। तो मेन फंक्शन के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आईएनटी लिखते हैं। आईएनटी एक तरह का डाटा टाइप होता है। उसके बाद में यहाँ पे मेन, तो ये हमारा मेन फंक्शन है। कोई भी प्रोग्राम अगर एग्जीक्यूट करते हैं तो सबसे पहले वो मेन फंक्शन को ही खोजता है सी प्लस प्लस में, ठीक है। और मेन फंक्शन के अंदर में अभी मैं कुछ प्रिंट करना चाहता हूँ, जैसे कि Hello World. तो प्रिंट करने के लिए हम लोग को सी आउट लिखना होता है और सी आउट के बाद में इन्वर्टेड कॉमा और इसके अंदर में जो भी लिखेंगे वही आउटपुट स्क्रीन में आपका प्रिंट होगा। तो यहाँ सिंपल मैं लिख देता हूँ हेलो एंड then world. उसके बाद में फिर अभी यहाँ पे देखिए ये जो मेन फंक्शन है यहाँ पे हम लोगों ने आईएनटी लिखा है, तो ये नॉन वर्ड फंक्शन हो गया। जब भी कोई नॉन वर्ड फंक्शन हम लोग बनाते हैं तो हम लोगों को समथिंग रिटर्न करना पड़ता है। यहाँ पे हम लोग रिटर्न जीरो कर ले रहे हैं। देखिए void function, non void function ये क्या होता है वो मत समझिए उतना, बट इतना समझ लीजिए कि जब भी हम लोग इस प्रकार से आईएनटी मेन फंक्शन बनाएंगे और उसके बाद में जो भी लिखना रहेगा लिखेंगे और लास्ट में हम लोग को रिटर्न जीरो करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे एक बार मैं बिल्ड में क्लिक कर देता हूँ एंड then यहाँ पे रन में मैं क्लिक करूँगा और रन में क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पे मुझको Hello World प्रिंट हो रहा है, यहाँ पे हमारा आउटपुट स्क्रीन में दिखा रहा है। I hope आप सबको सी प्लस प्लस का प्रोग्राम कैसे कोड ब्लॉक में लिखते हैं ये समझ में आया होगा, सी प्लस प्लस का बेसिक स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। तो अगर बेसिक सिंटैक्स समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।